आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, so the given problem is the HCF of these two polynomials. So इन दोनों polynomials में जो HCF है वो मेरे को कैलकुलेट करना है। पहला जो पॉलिनोमियल मेरे को गिवन है that is x cube minus three x square plus x and minus three, ठीक है। तो मैं क्या करती हूँ, इन दोनों में से मैं एक्स स्क्वेयर कॉमन निकालूंगी तो मेरे पास बच जाएगा that is x minus three. तो मैं अब क्या करती हूँ, इन दोनों में से प्लस वन कॉमन ले लेती हूँ तो यहाँ मेरे पास बच जाएगा एक्स माइनस थ्री। अब मैं पूरे पॉलिनोमियल में से एक्स माइनस थ्री कॉमन निकालूंगी तो मेरे पास बच जाएगा x square plus one. Similarly मैं दूसरे पॉलिनोमियल को सिंप्लीफाई करती हूँ, that is x cube minus x square minus nine x and plus nine. So इन दोनों पॉलिनोमियल में से, इन दोनों कौन वेरिएबल्स में से मैं एक्स स्क्वेयर टर्म्स में से मैं एक्स स्क्वेयर कॉमन निकालूंगी तो मेरे पास बच जाएगा that is x minus one, ठीक है। एंड यहाँ पे मैं माइनस नाइन कॉमन निकालूंगी तो यहाँ भी मेरे पास बच गया x minus one. Whole term में से मैं एक्स माइनस वन कॉमन निकालूंगी तो मेरे पास बच जाएगा that is x square minus nine. अब इस एक्स स्क्वेयर माइनस नाइन को मैं क्या लिख सकती हूँ, that is x minus one and x square minus three का स्क्वेयर। तो यहाँ मैं एक आइडेंटिटी अप्लाई करूँगी that is a square minus b square जो मेरे पास होता है that is a plus b and a minus b. तो यहाँ पे क्या होगा, that is मेरे पास एक्स माइनस थ्री, तो ये जो पूरी की पूरी टर्म है ये मेरी बन जाएगी that is x minus one x plus three and x minus three. ये बन चुका है मेरे पास। अब मेरे को निकालना है इन दोनों का HCF। It means जो दोनों में कॉमन होगा वही मेरे HCF में आएगा। तो मैं अगर देखूँ तो ये this is the polynomial first and this is the polynomial second. तो यहाँ पे मेरा एक्स माइनस थ्री है, ये दोनों में कॉमन है, तो यहाँ से मेरा एक्स माइनस थ्री ही मेरा क्या हो जाएगा, HCF हो जाएगा। तो यहाँ से मैं देखूँ तो option one is the right answer. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।